Hello Taurus, welcome on my channel triple two tarot Hindi Urdu. आज हम रीडिंग करेंगे taurus sun moon rising, या अगर आपका zodiac sign taurus में है तो यह रीडिंग आपके लिए है कि इस मंथ में october 2022 में आप क्या एक्सपीरियंस करेंगे, ओवरऑल आपको क्या ब्लेसिंग्स, क्या चेंज नज़र आएगा, या आपकी लाइफ में क्या एक्सपीरियंस हो सकता है, love, career या रिलेशनशिप्स में या कुछ भी फाइनेंशियल। ये महीना आपके लिए कैसा रहेगा और आपको क्या गाइडेंस की ज़रूरत है। आपका सन मून राइजिंग taurus में हो सकता है या आपका zodiac sign taurus में है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये जनरल रीडिंग है, तो हो सकता है कोई चीज़ें आपके साथ रेजोनेट करें, कुछ ना करें, और हो सकता है बिल्कुल भी रीडिंग रेजोनेट ना करे या बिल्कुल कम्प्लीटली आपके साथ रेजोनेट करे, क्योंकि जनरल रीडिंग्स इसी तरह से ही वर्क करती हैं। ये जनरल रीडिंग है, जनरल मैसेजेस है, हज़ारों लोग इसको देख रहे हैं, तो आप वही चीज़ रेजोनेट करें जो आपके साथ रेजोनेट कर रही है, जो आपके साथ मैच हो रही है। वीडियो को like share करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को दबाएं ताकि जब भी इस चैनल पर रीडिंग अपलोड हो आप उसी वक्त देख सकें। सो let's see आपके लिए इस मंथ की क्या थीम है taurus। We have this, this card clouds, okay, and we have the book and we have the rose. Wow, okay, let's see कि आपके लिए क्या होने वाला है इस मंथ। ओके, इस मंथ की जो डेट इंपॉर्टेंट मंथ्स हो, डेट होंगी वो आपके लिए नंबर 7, 9, 25, 22 हो सकती है, या 5 आपकी इस मंथ की जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जिस पे आपकी लाइफ में चेंजेस आ सकते हैं। क्लाउड्स जो हैं वो हमेशा उस चीज़ की बात करते हैं जो काफ़ी कन्फ्यूजन है, तो आपको हो सकता है किसी मैटर्स में कन्फ्यूजन है या किसी इंसान को लेके आपको काफ़ी कन्फ्यूजन है, वो इंसान काफ़ी सिक्रेटिव है, या आप उस इंसान के बारे में पता लगाना चाह रहे हो लेकिन आपको नहीं पता वो इंसान आपके बारे में क्या फ़ील करता है, उसकी नीयत क्या है, उसकी इंटेंशंस क्या हैं, वो इंसान आपसे क्या चाहता है। या कोई ऐसा इंसान भी है जिसकी इस मंथ आपको कोई सीक्रेट उसका सामने नज़र आएगा, कोई फ्रेंड है, लवर है, फैमिली का मेंबर है, कोवर्कर है, कोई भी है, कोई ऐसा इंसान है जिसका सीक्रेट आपको इस मंथ नज़र आ सकता है। मुझे एक चीज़ यहाँ पे ये भी नज़र आ रही है, ये लवर भी हो सकता है, कुछ लोग, कोई सीक्रेट एडमायरर है, कोई आपको पसंद करता है, कोई आपको बताना चाहता है, लेकिन वो काफ़ी कंफ्यूज है, उनको समझ नहीं आ रही आपसे कैसे बात करें या आपको फीलिंग कैसे एक्सप्रेस करें। अगर तो ये आपकी एनर्जी है taurus, तो यहाँ पे नज़र आ रहा है कि you will be falling in love हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे रोज़ भी है and this, this man, okay, with this book, तो हो सकता है आप सीक्रेटली किसी के साथ लव में हैं, तो आपको बताना चाहिए क्योंकि उस इंसान को कोई आइडिया नहीं है कि आप उनके बारे में क्या फील करते हैं, या ये इंसान आपके सीक्रेटली आपसे लव करता है, इस इंसान की बहुत ज़्यादा फीलिंग्स हैं आपको लेके, लेकिन ये इंसान आपसे छुपा रहा है। तो हो सकता है कोई सीक्रेट एडमायरर है आपका, या कोई आपको सीक्रेटली पसंद करता है, या किसी का सीक्रेट आपके सामने बाहर भी आ सकता है इस मंथ, ठीक है। आप में से कुछ लोगों के लिए, आम, रिलेशनशिप के सीक्रेट्स भी बाहर आ सकते हैं। अगर आप ऑलरेडी किसी के साथ डील कर रहे हैं तो हो सकता है, मुझे नहीं लग रहा, मुझे लग रहा है कि कोई थर्ड पार्टी इन्वॉल्व भी हो सकती है, ठीक है। तो हो सकता है कोई आपको चीट कर रहा है छुप के, उस इंसान का सीक्रेट भी आ सकता है, या किसी ने आपको चीट किया था उस इंसान का सीक्रेट भी बाहर आ सकता है कि क्यों किया था आपसे। तो यहाँ पे केयरफुल होने की ज़रूरत है, स्पेशली अपने पार्टनर को लेके, आ, चाहे आप सिंगल हैं चाहे आप मैरिड हैं। तो हो सकता है कुछ, हो सकता है आपका पार्टनर कुछ आपसे छुपा रहा है या सीक्रेटली, लेकिन अगर आप किसी में इन्वॉल्व हैं रोमांटिकली, आप किसी के किसी को डेट नहीं कर रहे, तो हो सकता है कोई आपको पसंद करता है या आप सीक्रेटली किसी को इस मंथ लाइक करेंगे, पसंद करेंगे, या आपको हो सकता है किसी से लव हो सकता है या क्रश हो सकता है, या इस इंसान को आप पे क्रश है लेकिन वो बता नहीं रहे, बता नहीं रहे। तो कुछ लोगों के लिए ये इंसान स्टूडेंट हो सकता है, या आप जहाँ पे भी स्टडी करते हैं या जहाँ पे भी आप जो वर्क करते हैं ये इंसान वहाँ से आपको देख रहा है, या ये इंसान वैसे ही आपको स्टॉक कर रहा है, स्टडी कर रहा है, आपको देख जानने की कोशिश कर रहा है कि आप किस तरह के इंसान हो, ठीक है। Now let's see आपकी लव लाइफ में या ओवरऑल क्या होने वाला है। Ten of wands love life में डेफिनेटली हो सकता है आप जिस इंसान को लाइक करते हैं आपको लगता है कि वन साइडेड है, ये इंसान आपको बिल्कुल लाइक नहीं करता, या हो सकता है आप जिस रिलेशनशिप में हैं, मैरिज में हैं या कमिटमेंट में हैं, आपको ऐसा लगता है सिर्फ आप ही मेहनत कर रहे हो, ये रिश्ता आप ही की वजह से बचा हुआ है। जिस दिन आपने मेहनत करना छोड़ दी या आपने गिव अप कर दिया इस रिलेशनशिप पे, ये ख़त्म हो जाएगा। तो हो सकता है ये वन साइडेड लव है या अनरिक्वाइटेड लव है, आपको फील हो रहा है कि आपको लगता है कि ये इंसान आपको इतना लाइक नहीं करता या पसंद नहीं करता या इतना आपसे लव नहीं करता जितना आप करते हो। तो एरीज, लियो, सैजिटेरियस हो सकता है। और अगर आप सिंगल हैं, you are definitely tired, आपको इंतज़ार है कि कब आपकी लाइफ में आपका लाइफ पार्टनर आएगा या कब आपकी शादी होगी, ठीक है। तो आप काफ़ी स्ट्रेस भी हो सकते हो और आपको बिल्कुल क्लैरिटी नहीं है कब होगा, कैसे होगा, ठीक है। तो लाइफ में स्ट्रगल है इस वक्त। Let's see career में क्या है इस मंथ। फोर ऑफ पेंटिकल्स, तो डेफिनेटली मैंने जैसे कहा आप में से कुछ लोग अभी स्टूडेंट हैं, अभी स्टिल आपको कंप्लीट um, करने की ज़रूरत है अपनी डिग्री को या एजुकेशन को, या अगर आप किसी जॉब में हैं स्टिल उसी में रहिए। सेविंग यहाँ पे ज़रूरी है, सेविंग आप सेव करते रहें अपने लिए, ज़्यादा फजूल खर्ची नहीं करनी, ठीक है। और अगर आप फैम आप हाउस वाइफ भी हैं या आप ऑलरेडी बिजनेस भी करते हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है, शायद आप किसी चीज़ में इन्वेस्ट करें तो सोच समझ के इन्वेस्ट कीजिएगा। सेविंग की यहाँ पे बात हो रही है, अपने पैसे को सेव कीजिए, लेकिन ज़्यादा फजूल खर्ची या ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। आ, आ, कोई अचानक से खर्चे भी हो सकते हैं इस मंथ में जो कि आप नहीं करना चाहते लेकिन आ रहे हैं आपके सर पे, तो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी अचानक से आ सकती है या अचानक से ही खर्चे बढ़ सकते हैं इस मंथ में, उन चीज़ों को भी नोट कीजिएगा। <clears throat> आपकी एडवाइस क्या है इस मंथ, ये देख सकते हैं द मैजिशियन। तो एडवाइस आपके लिए ये है कि आप सोच समझ के डिसाइड करें कि आप क्या कर सकते हो। आपको लगता है कि आप कुछ नहीं कर सकते, आपके हाथ बंधे हुए हैं या आप आपके अंदर कोई टैलेंट नहीं है, कोई स्किल नहीं है, या आप अपनी लाइफ को दूसरों के साथ कंपेयर करते हो विद एट ऑफ सोर्ड्स, लेकिन यहाँ पे मैसेज आपके लिए ये है, you can do it. आप अपनी आंखें खोलें और अपने अंदर देखें कि आपके आपके अंदर क्या टैलेंट है, आप क्या कर सकते हो, आपकी लाइफ में क्या चेंज आ सकता है। या आपको लगता है कि ये इंसान बिल्कुल आप में इंटरेस्टेड नहीं है, या आपको खौफ है, या आपको फेयर्स हैं, आपको कमिटमेंट इश्यूज़ हैं, या इस इंसान को है, तो बेसिकली ये इंसान अपनी इंट्यूशन को ट्रस्ट कीजिए। तो अगर आपको ये इंसान ऑलरेडी बहुत ज़्यादा क्लियरली हिंट दे रहा है कि वो आपको लाइक करता है, पसंद करता है, या कोई आया आपकी यो या कोई है ऐसी जो आपकी लाइफ में चालें चल रहा है, आपके साथ गेम्स खेल रहा है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये कौन है इंसान, या या बहुत जल्द पता लगेगा आपको इस इंसान का, ठीक है। एडवाइस आपके लिए ये है with the magician, you can do it. आपको जो चीज़ चाहिए आप कर सकते हो, आपके अंदर टैलेंट है, आपके अंदर स्किल है। तो हो सकता है आप air sign Gemini, Libra, Aquarius के साथ डील कर रहे हो, या फायर साइन या अर्थ साइन भी हो सकता है, कोई और अर्थ साइन, टॉरस, विर्गो या कैप्रिकॉन।
कम्युनिकेशन की यहाँ पे बात की जा रही है, ठीक है। अगर आपको कोई पसंद है then definitely से ये आपके लिए एडवाइस है, ये सिर्फ आपके अपने दिमाग में चल रहा है कि ऐसा नहीं है। हो सकता है वो इंसान भी आपको लाइक करता हो, पसंद करता हो, या हो सकता है वो इंसान आपके बारे में सोचे अगर आप एक्शन लोगे तो, या अगर आपने ऑलरेडी बता दिया है then आपका टाइम है अब वेट करने का कि वो इंसान आपके बारे में क्या फील करता है। सो, लेकिन लग नहीं रहा ऐसा, ऐसा लग रहा है कि कोई अपनी फीलिंग को आपसे छुपा रहा है, बता नहीं रहा। इस इंसान को कोई सेल्फ इस्टीम इश्यूज़ भी हो सकते हैं, या इस इंसान को डर है कि आप उसको रिजेक्ट कर दोगे, इग्नोर कर दोगे, या आप उसमें इतना इंटरेस्टेड नहीं हो जितना वो इंसान आप पे इंटरेस्टेड है। तो कोई है यहाँ पे ऐसी एनर्जी है जो कोई आपसे छुपा रहा है चीज़ें, लेकिन बहुत जल्द आपको क्लैरिटी मिलेगी विद अ मैजिशियन। कोई आपको मैनिफेस्ट कर रहा है और आपको पता भी नहीं है, हो सकता है ये इंसान आपके ड्रीम्स में भी आ रहा हो, तो ये वो इंसान है। या आपकी लाइफ, अगर आप सिंगल हैं तो बहुत जल्द आप सिंगल नहीं रहेंगे, आपकी लाइफ ऑब्वियसली चेंज होगी। अपने आप को इस माइंड से निकालें, इस बर्डन से निकालें, क्योंकि आपको लग रहा है कि आपकी लाइफ कभी चेंज नहीं होगी। अपने आप को पॉजिटिव चीज़ों की तरफ लेके जाएं ताकि आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी अट्रैक्ट हो, ठीक है। ये आपकी रीडिंग है, like share and subscribe. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में।